अश्राम लेकों नहीं मुहम्मद भीद रजा और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल इल्म की उश्बू आज हम टेंथ स्टेंडर्ट की चेप्रवान की एक्सराइज 1.1 1.3 के आफ़ी दो क्वेश्चन जो रहते थे उनको कुट्ट भी कुट्ट भी कुट्टे थे इंटू एक्सराइब तो एक्सराइब नहीं लेके आथे हैं एक्स प्रस थी X-7 192 Hование F1 Xすっalnız X2 X 5 X 5 4 X1 X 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 पर एक्स के साथ एक्सकाइर एक्सक्ड एक्सको सेंटी साथ माइनस सेवन एक्स फिर ठीए के साथ प्लैस थी एक्स फिर 3 को एक 7 बिसाद तो माइनिस 21 अब इसको सॉर्डर करते हैं जो x को एक 5x माइनिस किया है प्लस का एक है तो 4x माइनिस 5 7x 7x माइनिस किया है तो 3x प्लस का माइनिस 4x रह गया माइनिस टॉर्डरीवान इकल दूर नाइनिटी टू अब देखें इतना पोर्षन और यह वाला दुनों से ही मैं तो इसी के लेट कर लेते हैं अब यह जो हमने लेट किया है इसकी जगा पे हम वाई को एड़ करते हैं तो यह आगया वाई माइनिस 5 इंटू यंगे भी वाई माईनिस ट्वटी वाई इको डू नाइनिटू अब य को य के साब मुल्टिप्लाई गिया तो य स्क्वेर वाई को टुटीवान के साब गिया तो माईनिस 21 y-5 y-5y-5y-5, 105 अगया इपल तो 192 और इसको y square 21 and 5, 26 plus 105, 192 दुसरी तरफ से दे लेखिया है, left side पे तो यह minus 192 equal to 0, अब minus 192 दे लेखिया है, और plus के 105 तो 87 minus के बच्के, यह आगे y square 26 y minus 87 equal to 0, अब हम दे गरना के factorization करनी है, इन दोनों का multiplication लेना है, तो यह 1 है, यह 87 है, इसका अदली सर्चिस को गएते हैं, यह 1 है और यह 87 है, तो multiply गिया तो 87 आगया, अब इसके इस portion के वो ऐसे दो part हमने बनाने हैं, जिनको multiply गएते हैं, तो answer 87 आए, अगर हम हम आख़ा करें, तो 26 ही आजाए, तो 87 जो है, हमारे cost 2 से divide नहीं होता, 3 से करके देखें, 3 से divide किया, 3, 2, 0, 6, 2 बच गे, 7, 7 मिलाया, 27, 9, 3, 0, 27, तो यह इसके दो portion, अब देखें, 29 पे से 3 को minus करें, तो 26 से बचता है, तो इसके मुदलब यह ही हमारी दो बचता है, तो y स्क्वेर माइनस 29, यहां पे बादे 3 रखे लेते हैं, 3 बचता है, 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 प्लस 3 बचता है, 29, y माइनस 87 इक्वाल टू 0, अब इन दोनों में y को मानें, तो यह आगया, y प्लस 3, माइनस 29 कॉमन कर दिया है, जो कि हमें माइनस को बाद ले लिए है, इसको अजाज़े यह वगाला, प्लस में अजाएगा तो y, प्लस, इसको डिवाइड़ी किया, इसके साथ तो यह तरी क्या है, इक्वाल टू 0, यह और यह दोनों सेम हैं, तो इसका मुदब इसको हम कॉम ले सकते हैं, तो यह y, प्लस, 3, और जो बाकी बजा, y, माइनस 29, इक्वाल टू 0, अब इन दोनों को हम अलाग अलाग 0 के बराबर रहते हैं, इक्वाल टू 0, y, इक्वाल टू माइनस 3, तो y की जगा पे हमने जो इसकी वैल्यू लैट की थी, यह रिफते हैं, x-square-4x, इक्वाल टू, माइनस 3, माइनस 3 को दूसरी तरह भी देख आते हैं, तो यह x-square-4x, प्लस 3, इक्वाल टू 0, अब इन दोनों को फिर factorization करते हैं, तो यह multiplication हाई 3, इसके दोग पाढ़ करने हैं, तो x-square-3x, माइनस x, प्लस 3, इक्वाल टू 0, अब इन दोनों में x कोमन है, तो x, माइनस 3, माइनस 1 कोमन, चुकि माइनस वाल टू लिए तो यह, यह वाल माइनस होगा अब तो 0, अब इसके जोड़ नहीं यादर करते हैं, अब यह दोनों सेम हैं, तो हमने किया इंबो कॉमन, x, माइनस 3, बाकी x और माइनस 1 बच गया है तो, उनको कठा कर दिया, अब इन दोनों को x, माइनस 3, इक्वाल टू 0, एंड, x, माइनस 1, इक्वाल टू 0, कि दूसी तरह जाके प्लास में हो गया इसी तरह माइनिस बाद दूसी तरह जाके प्लास में हो गया तो दो तो आपके यह अंसर आगे अब कि इस वाजे पॉर्शन को हम देरों के बराबर रखके कि दूसी तरह जाके प्लास में हो गया तो यहां पर लेट की है वही इतनी फिर से तो एक स्कुरर माइनस 4X equal to 29, 29 को दुसी तरह लेके आते हैं तो यह आगे एक स्कुरर माइनस 4X माइनस 29, अब इसकी भी फेक्टराइजेशन करने हैं लेगन फेक्टराइजेशन करते हैं तो इन दोनों के हमें ऐसे इस फुले पोर्शन के पार्टस नहीं मीलेंगे कि ये प्रॉपर दरीके से फेक्टराइज हो सके तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें इसकी ज़गा पर करते हैं अब कोडिरेक्टिक फर्मुला इस वाम करते हैं यहां पर यह आगया हमारे पास A is equal to 1 B is equal to minus 4 and C is equal to minus 29 अब कोडिरेक्टिक फर्मुला है हमारे कास X is equal to minus B plus minus Pka square minus 4 AAC over 2 A अब इन वैल्यू इनकी जगब इनकी वैल्यू को हम यहां बेपूट करते हैं तो minus B हमारे कास है minus 4 plus minus square root के अंदर है जी B का square minus 4 का square आगया minus 4 into A हमारे कास यहां पर 1 है और C है मारे कास माइनस 29 है over 2 into A की वैल्यू 1 अब X is equal to minus minus plus 4 plus minus यह square है तो यह भी plus होगया 16 यह minus और यह minus plus होगया अब इसको इसके साद़ मुल्टिप्लाई किया 49 by 4 and 1 9 436 4 2 0 8 9 10 11 1 16 over 2 X is equal to 4 plus minus अब इन दोनों को हमने क्या किया plus तो यह अगर 132 over 2 132 का अगर हम प्रक्राइज करते हैं इसको तो 2 का स्क्वेर बांगे रिए 4 plus plus minus 2 का स्क्वेर रूट multiply by 33 over 2 अब X is equal to 4 plus minus इसका स्क्वेर रूट प्रक्राइज रहे गया अब 33 रहे गया तो यहां पर x is equal to, अगर इन दोनों में हमने 2 को common कर लिया, तो यहां पर अगर 2 plus minus 33 का square root over 2, तो यह 2 इसके साथ अत्म हो गया, तो x is equal to 2 plus minus 33, तो आपका solution सेट राया, 3, 1, और 2 plus minus 33, square root आगया, तो यह है जी आपका solution सेट, तो question 16 है, x minus 1 into x minus 2 into x minus 8 into x plus 5 plus 360 equal to 0, अब इन दोनों को पहले multiply करते हैं, तो यह अगर x और x, x square, फिर x और minus 2 to 2x, minus 1 and x, multiply किया तो minus x, minus 1 minus 2 plus 2 into, अब इन दोनों को करते हैं, तो यह आगर x square, plus x minus 8x plus minus 8,040 plus 36, 360 is equal to 0, यहां पर इन दोनों को करते हैं, तो इन दोनों को करते हैं, यह देखें, minus x, x square minus 3x, x square minus 3x, यह दोनों सेम हैं, तो इसी को हम लेट कर लेते हैं, x square minus 3x is equal to y, तो इसकी रिवा पर जो हमने value लेट की बहुत लेट लेटे हैं, तो यह आगर y plus 2 into, यहां पर भी y minus party, plus 360 equal to 0, अब इन दोनों को करते हैं, तो यह y square हो गया, y into y, y square, अब y को minus 40 को साथ गया, तो यह minus 40y, 2 को इसके साथ गया, तो plus 2y, और 2 को इसके साथ गया, तो minus 80, plus 360 equal to 0, minus 40 से plus 2 निकाल दिये, तो minus 40y से निकाले तो 338y, अब 360 में से हमने 80 निकाले, 280, plus k, equal to 0, यह अब इसके निशी को, अब हमने एल करना है, इन दोनों का multiplication है हमारे पास 280, अब इसके इस portion के ऐसी दो पार्ट नाने हैं, जो जन दोनों पार्ट को अगर हम आपस में multiply करे हैं, तो रिजल्ट हमारे पास 280 हो, और अगर हम उनको आपस में हम merge करते हैं, रठा करें, sum out करें, तो 38 ही रहे, तो, y2 minus 10y minus 28y plus 280 is equal to 0, अब 28 को 10 से multiply करें तो यह result में इंता है, अगर कठा करें तो यह आता है, तो इन दुनों में y common आ गया, तो y minus 10, minus 28 common आ गया, minus 5 यह भी minus हो जाएगा, तो यह plus में ही चला गया y, और यह minus 10 equal to 0, यह दुनों सेम हैं तो हम इनको common कर सकते हैं, y minus 10, बात की पर बाच गया है, हमने यह खठा किया है, equal to 0, इन दुनों को अलाग अलाग हमने y को 0 की ब्राव रखा, तो यह y minus 10 is equal to 0, तो y is equal to 10, इसी तरह y minus 20, 8 equal to 0, तो y is equal to, अब यह minus 10 था, तो यहां पर plus हो गया, इसी तरह minus 8 28 है, तो यहां पर plus 28 हो गया, अब हमने क्या करना है, start है जो हमने वह let की थी value, y की, x square minus 3x is equal to y, तो अब y की जगा पर आपे वह value रखनी हमने, x square minus 3x, पहले y को यह वाले portion के ले ले थे हैं, तो y is equal to 10, तो y की जगए आगया, x square minus 3x is equal to 10, 10 को दूस्ते ब ले गया थे हैं, x square minus 3x minus 10, minus 3, आपे प्लस था रहा हैं, अब इन दोनों के multiplication हमरे पास आ रहा है, 10, तो इस portion के दो बाट ना नहीं हैं, जो result में, multiplication की सूर्त में 10 आए, इन दोनों करेंगें, तो वह 3x रहे हैं, तो वह है 5 and 2, x square minus 5x, plus 2x minus 10, equal to 0, तो इन दोनों में common आ गया x, तो x minus 5 बाट की बाट रहे हैं, अब plus 2 common है, x minus 5, equal to 0, तो ये दोनों सेम है, x minus 5, x minus 5, तो इसको हम बखरते हैं common, बाट की बाट की बाट गये x और 2, तो ये आगए x plus 2, अब इन दोनों को फिर से अलाग अलाग, 0 को बाट रहे हैं, तो x is equal to 5, minus 5 दूसरे देख जाके plus 5 हो गया, x plus 2 equal to 0, x is equal to minus 2, plus 2 दूसरे जाके minus 2 हो गया, एक हज़र दा गया इसका हमारे पास, अब इसका देखते हैं, तो y is equal to 28, y के लगा कि हमने उसके लिए let की वी value रखनी है, जो start में हमने let किया है, तो minus 3 x, x square minus 3 x is equal to 28, 28 को दूसरे देख ले देख जाते हैं, x square minus 3 x, तो यह हमके plus दा तो minus 28 हो गया, is equal to 0, इन दोनों को multiply करते हैं, तो यह आता है 20, 28, अब 3 कैसे बार बनाने हैं, कि result हमारे पास sum की सुर्थ में, या अकठा करने की सुर्थ में, या merge करने की सुर्थ में, हमारे पास 7 x रहे, लेकिन अगर उन दोनों गॉट्स को पुट्स में multiply करते हैं, तो हमारे पास 28 आए, तो, वह है 7 x 4, 28, अब इन दोनों में x का मना आ गया, तो बाकी तो बचके वह डेकेट के अंदर आ गया, अब प्लस 4 कमन है, x minus 7 is equal to 0, यह दोनों सेम है, common कर लिए, minus 7, x और 4 हमारे पास पास के बचके वह को कठा कर दिया है, is equal to 0, x minus 7 is equal to 0, and x plus 4 is equal to 0, x is equal to minus 7, दुसी तरफ जाके plus 7 हो गया, x is equal to plus 4, और दुसी तरफ जाके minus 4 हो गया, तो यह आपको प्रेस्टम का फ्रीब हो गया, आपको दिख थे हो है, इसका solution set, 5 minus 2, 7 and minus 4, तो दोस्तो, exercise 1.3 complete हुई, तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताके मेरी हराने वाली वीडियो सबस्क्राइब तक पहुंचे और तब तर के लिए लाफिज दौा में याद रखिएगा